सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to Loveneesh sir की class. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 10, and it is only for class 7 students. It has taken from the subject Social Science History, and we will learn and understand the topic from Garrison Town to Empire, the expansion of Delhi Sultanate. तो देखिए, as you know कि लास्ट वर्कशीट से हमने, that is worksheet number 9 से हमने दिल्ली सल्तनत का ये जो चैप्टर है वो हमने स्टार्ट किया और आज हम इसमें ये जानेंगे कि एक्सपेंशन कैसे हुआ दिल्ली सल्तनत का। क्योंकि पिछले लास्ट वर्कशीट में तो हमने थोड़ा सा ये जाना था कि कौन कौन से किंगडम थे, कौन कौन सी डायनेस्टीज थी जिन्होंने सबसे पहले जैसे तोमर डायनेस्टी थी और उसके बाद फिर चौहान्स आए जिन्हें चाहमन भी बोला जाता है और उसके बाद सुल्तान्स ऑफ दिल्ली आए। तो धीरे धीरे उन्होंने अपने इस एम्पायर को एक्सपेंड कैसे किया from garrison town to empire. यहाँ एक वर्ड आ रहा है गैरिसन, that means जहाँ पर आर्मी जो है वो रहती है, जो उनके सोल्जर्स होते हैं वो लोग रहते हैं, उसको हम गैरिसन कहते हैं। और उसके बाद दूर दूर तक उनका एम्पायर। तो इन सब चीज़ों के बारे में ही आज हम इस वर्कशीट में जानेंगे। So now let's start and understand with me. In the early 13th century, the control of Delhi Sultans rarely went beyond heavily fortified towns occupied by garrisons. तो देखिए यहाँ पर एक शब्द आया early 13th century. Early 13th century का मतलब होता है जब भी अगर ऐसे लिखा हो ना 13th century तो हम उससे एक कम करके बोलते हैं, that is 1200 to 1299। तो वो था 13th century और उसका स्टार्टिंग क्या हो गया 1201 से लेकर 1220 30 तक, that is early 13th century. तो वहाँ पर क्या हुआ उस समय, क्या था कि जो दिल्ली सुल्तान थे उनका जो टाउन था, मतलब जो उनका कंट्रोल था वो केवल और केवल जो उनके गैरिसन्स होते थे। अभी मैंने जैसे अभी आपको ऊपर डिस्कस किया कि what is garrison. Garrison होता है कि जहाँ पर उनके सोल्जर्स रहते हैं और उसके आसपास जो उनका फोर्ट होता है, चारों तरफ से फोर्ट होता है और उसके अंदर उनके आर्मी रहती है, तो उसको हम गैरिसन्स कहते थे। लेकिन उनका जो कंट्रोल था वो केवल वहीं तक ही था। The Sultan seldom controlled the hinterland of the cities and were therefore dependent upon trade, tribute or plunder for supplies. देखिए फिर आगे ये बताया गया है कि जो सुल्तान्स थे, जो गैरिसन्स के आसपास जो हिंटरलैंड, हिंटरलैंड का मतलब होता है जो इंटीरियर पार्ट होता है, यानी जो आसपास की सिटीज़, वहाँ पर उनको जो है उनका कंट्रोल तो कोई था नहीं और उन्हें ट्रेड के लिए भी डिपेंडेंट रहना पड़ता था। या तो उन्हें टैक्स देना पड़ता था, ट्रिब्यूट का मतलब टैक्स देना पड़ता था, या प्लंडर मतलब उन्हें जो है लूट मार भी करनी पड़ती थी सप्लाईज को पहुंचाने के लिए या वहां से सप्लाईज लेने के लिए। Controlling garrison towns in distant Bengal and Sindh from Delhi was extremely difficult. और देखिए क्योंकि बंगाल एंड सिंध जो था वहाँ पर भी उनके गैरिसन टाउन्स थे, लेकिन यहाँ से कंट्रोल करना, दिल्ली से कंट्रोल करना उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल था, क्योंकि बंगाल एंड सिंध तो बहुत दूर है। बंगाल जो अगर आप देखेंगे ईस्ट साइड में, जिसे आज हम वेस्ट बंगाल कहते हैं, and the Sindh is in Pakistan now, क्योंकि उस समय तो हमारे इंडिया में ही था सिंध जो एरिया था, लेकिन अभी वो पाकिस्तान में है। तो यहाँ दिल्ली से बैठे हुए इन दोनों गैरिसन टाउन्स पर अपना कंट्रोल करना एक्सट्रीमली डिफिकल्ट, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। Rebellion, war, even bad weather could snap fragile communication routes. और जब कभी मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब होता था या रेबिलियन मतलब कोई विद्रोह कर देता था उनके खिलाफ, या कभी युद्ध हो जाते थे, तो इससे भी जो उनके बीच का जो कम्युनिकेशन था वो ख़राब हो जाता। Delhi's authority was also challenged by Mongol invasions from Afghanistan and by governors who rebelled at any sign of Sultan's weakness. और आपको पता है कि अगर सुल्तान की कोई कमज़ोरी जैसी ही नज़र आती थी तो जो मंगोल इन्वेजन्स मतलब जो अफगानिस्तान से मंगोल लुटेरे आते थे वो भी उनके लिए बहुत बड़ा खतरा थे, क्योंकि वो भी तो चाहते थे कि वो दिल्ली पर आके दिल्ली को कंट्रोल करें और यहाँ से सब कुछ लूट मार करके भाग जाएं। और इसी तरह से जो उन्हीं के ही सुल्तान के ही इलाके में जो गवर्नर्स होते थे उन्हीं के ही लोग, अगर वो देखते थे कि जरा सा भी सुल्तान कमज़ोर पड़ रहा है तो वो भी रिबेल आउट कर देते थे, विद्रोह कर देते थे। तो इसलिए जो सल्तनत थी, दिल्ली सल्तनत थी, उसको बहुत मुश्किल हो रही थी। The Sultanate barely survived these challenges. और जो सल्तनत थी इन चैलेंजेस को बहुत मुश्किल से सहते हुए सर्वाइव कर रही थी। Delhi Sultanate consolidation occurred during the reign of Ghiyasuddin Balban. तो जो दिल्ली सल्तनत थी वो गयासुद्दीन बलबन के टाइम में थोड़ा थोड़ा सा एस्टेब्लिश होना शुरू हुई थी। And further expansion under Alauddin Khalji and Muhammad Tughlaq. और इसको धीरे धीरे जो इसका एक्सपेंशन किया गया वो अलाउद्दीन खलजी और मोहम्मद तुगलक के अंडर में इसको आगे एक्सपेंड किया गया। The expansion campaigns were of two types. तो ये जो एक्सपेंशन कैंपेन थी ना, ये दो तरीके के थी। अब वो कौन से टू टाइप्स के कैंपेन के एक्सपेंशन कैंपेन्स थे उसके बारे में अब हम जानेंगे। Let's find and see.
First type is internal frontier, that is inner region of garrison towns. यानी जो मैंने अभी आपको बताया था कि गैरिसन टाउन्स के जो आसपास के इलाके थे ना, जिनको इंटरनल फ्रंटियर कहा जाता था, जो इनर रीजन थे, यानी उसके आसपास की जो छोटे मोटे शहर थे, एरियाज थे, उसको हमने इंटरनल फ्रंटियर का एक तो जो कैंपेन था वो ये था कि यहाँ पर अपना कंट्रोल करना, क्योंकि अभी अभी हमने ऊपर ये सीखा भी और समझा भी कि वहाँ पर उनका कंट्रोल नहीं था, केवल और केवल जो गैरिसन, जो जहाँ पर गैरिसन टाउन या जो उनका फोर्ट था, गैरिसन फोर्ट था, वहीं पर उनका कंट्रोल था। तो इसमें क्या क्या था? The campaigns along the internal frontier of the Sultanate aimed at consolidating the hinterlands of the garrison towns. यानी जो गैरिसन टाउन्स के जो भीतरी इलाके थे, हिंटरलैंड्स का मतलब होता है भीतरी इलाके, वहां पर भी उनको अपने साथ मिलाना, उनके ऊपर कंट्रोल करना, ये सबसे पहला उनका कैंपेन का स्टेप था। फिर उसके बाद है forest were cleared in the Ganga Yamuna Doab and hunter gatherers and pastoralists expelled from their habitat. तो क्या किया गया, क्योंकि आप देखिए दिल्ली के पास था और गंगा यमुना दोआब का मतलब होता है यानी the land between two rivers, वहाँ पर उसको उन्होंने क्लियर किया क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे फॉरेस्ट थे, क्योंकि ये बहुत फर्टाइल लैंड होती है, तो उन्होंने उसको क्लियर किया और वहाँ पर जो भी हंटर गैदरर्स थे, जो चरवाहे थे, पेस्टोरलिस्ट का मतलब चरवाहे थे, उनको वहाँ से हटाया गया। These lands were given to peasants and agriculture was encouraged. तो ये ज़मीन उन्होंने किसको दे दी? किसानों को दे दी, और फिर वहाँ पर एग्रीकल्चर को उन्होंने प्रमोट किया, बहुत सारे उनको जो है बहुत रियायतें दी और फैसिलिटीज़ दी ताकि वो एग्रीकल्चर कर पाएँ। फिर next is new fortress, garrison towns and towns were established to protect trade routes and promote regional trade. और फिर धीरे धीरे उन्होंने नए वहाँ पर किले स्थापित किए, शहर स्थापित किए, गैरिसन टाउन्स स्थापित किए, और किस लिए कि ताकि वो ट्रेड रूट्स को प्रोटेक्ट कर सकें और अपने जो आसपास के रीजनल ट्रेड है उसको प्रमोट कर पाएँ। Then the second type of expansion campaign, जो सेकंड टाइप का एक्सपेंशन कैंपेन था वो था एक्सटर्नल फ्रंटियर। एक्सटर्नल फ्रंटियर का मतलब होता है areas beyond the inner region of garrison towns, यानी जो गैरिसन टाउन के बाहर और उससे बहुत दूर का इलाका, उसको एक्सटर्नल फ्रंटियर कहा गया। और ये उनका कैंपेन था कि military expeditions into southern India started during the reign of Alauddin Khalji and culminated with Muhammad Tughlaq. यानी अब धीरे धीरे उन्होंने अपनी नॉर्थ इंडिया से निकलकर सदर्न इंडिया की तरफ जाना शुरू किया और वहाँ पर ये कब स्टार्ट किया गया? जब अलाउद्दीन खिलजी का जो रेन का मतलब होता है जब उसका राज था, उसका साम्राज्य था। और ये कल्मिनेटेड का मतलब होता है ये टॉप पर कब था? जब मोहम्मद तुगलक उस समय दिल्ली का सुल्तान था, तो तब ये चीज़ बहुत ज़्यादा की गई और बहुत ज़्यादा एक्सपेंड किया गया दिल्ली सल्तनत को। In their campaigns Sultanate armies captured elephants, horses and slaves and carried away precious metals. और इस कैंपेन्स के दौरान सल्तनत ने क्या किया, जो सल्तनत की आर्मी थी उन्होंने एलिफेंट्स को, हॉर्सेस को, गुलामों को, स्लेव्स का मतलब गुलाम, और जो प्रीशियस मेटल्स होते थे उन सबको वो कब्जाते गए, जहां जहां वो जीतते गए उन सब की ये चीज़ें वो उन्होंने खुद कंट्रोल में कर ली। By the end of Muhammad Tughlaq's reign, the armies of the Delhi Sultanate had marched across a large part of the subcontinent. और मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में ये जो दिल्ली सल्तनत की आर्मी थी उसने इस सब कॉन्टिनेंट का, यानी उपमहाद्वीप, भारत को उपमहाद्वीप भी कहा जाता है, इसका मैक्सिमम पार्ट उन्होंने जीत लिया था। They had defeated rival armies and seized cities. उन्होंने क्या किया, जो उनकी शत्रु सेना थी उनको हरा दिया और उनकी सिटीज पर कब्जा जमा लिया, उनको सीज कर दिया, जबरदस्ती उस पर कंट्रोल कर लिया, अपना कब्जा जमा लिया। The Sultanate collected tax from the peasantry and dispensed justice in its realm. मतलब क्या करते थे वो, सल्तनत ने क्या किया, धीरे धीरे जो किसानों से वो टैक्स भी लेना शुरू कर दिया और इस तरीके से उन्होंने अपना जो रूल था वो चलाया और अपने जो उनका किंगडम था उनको एक्सपेंड किया। Now new words from this worksheet. Hinterland, the lands adjacent to a city or port that supplied with goods and services. यानी hinterland का मतलब भी मैंने आपको ऊपर समझाया भी, जो गैरिसन लैंड होता था, गैरिसन टाउन होता था, उसके जो एडजेसेंट, उसके साथ में, या जो वो सिटी या पोर्ट जो कि बिल्कुल नज़दीक में होता है, पोर्ट के नज़दीक जो सिटीज़ होती हैं जहाँ से गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड होती हैं, सप्लाई होती हैं, उसको बोलते हैं hinterland. Garrison town means a fortified settlement with soldiers, यानी जहाँ पर सोल्जर्स रहते हैं। And Doab is land between two rivers, दो रिवर्स के बीच की लैंड को हम दोआब कहते हैं। So now let's move on our question answer section. Answer the following question. First question is name the two garrison towns distant from Delhi Sultanate, that is Bengal and Sindh. Question number 2 is in whose reign Sultanate reaches its farthest extent, यानी बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इलाका किसके रेन में सल्तनत ने जीता, किसके साम्राज्य में जीता, तो वो था Muhammad Tughlaq's reign. Now the question number 3 is what do you understand by internal and external frontier of Sultanate? तो answer is internal frontier of the empire refers the areas included in the Sultanate as well as hinterland of the garrison towns. Exterior frontier refers the territories which were not conquered by Sultans of Delhi, यानी जिसे सुल्तान ऑफ दिल्ली ने नहीं जीते थे वो एक्सटर्नल फ्रंटियर, और इंटरनल का मतलब जो उसके अंदर के एरिया थे गैरिसन लैंड के, उसके नज़दीक वाले areas.
तो जैसा मैंने आपको समझाया, इंटीरियर फ्रंटियर का मतलब होता है कि जो hinterland of the garrison towns, यानी गैरिसन टाउन्स के आसपास के जो एरियाज थे उससे एडजॉइनिंग एरियाज, उसको हमने इंटरनल फ्रंटियर कहा। और जो एक्सटर्नल फ्रंटियर का मतलब होता है जो जिन इलाकों को गैरिसन टाउन्स से जो बहुत दूर दूर के एरियाज थे उनको हमने एक्सटीरियर फ्रंटियर कहा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक मैप एक्टिविटी है। On the physical outline map of India, mark Alauddin Khilji's South India campaign. For reference please see the page number 34-35 of text book Our Past part 2। यानी जो आपकी टेक्स्ट बुक है ना our past, उनका आपने पेज नंबर 34 और 35 देखना है इस मैप को करने के लिए। मैंने आपकी कुछ सुविधा के लिए यहाँ पर वो मैप लगाया, आप उसी को देख के अपनी बुक में से देखेंगे और फिर अपने उस फिजिकल आउटलाइन मैप को आप भरने की कोशिश करेंगे। तो ये रहा वो मैप। तो इस तरह से आपने एक फिजिकल मैप लेना है, उसमें अलाउद्दीन खिलजी का जो उसने किस तरीके से एक्सपेंड किया था सदर्न इंडिया में जाकर, उसको आपको इस तरीके से मैप में अपने भरना है और वर्कशीट के साथ साथ अपने मैम या सर को आपको सेंड करना है। So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। And if you want to protect from COVID-19 और corona virus, then wear a mask, क्योंकि जब तक कोई दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। Thank you very much.